हेलो दोस्तों कैसे आप सब आई होप आप सब ठीक होंगे तो आज हम बात करने वाले हैं हाल ही में हुए फ्रीन बैकी के दपिन पैक इवेंट की जो काफी इंट्रेस्टिंग था आई होप आप लोगों को भी पसंद आएगा तो आएए वीडियो शुरू करते हैं फ्रीन बैकी के एंट्री हुई वाइट ड्रेस में मैचिंग मैचिंग यह तो हम लोगों को हमेशा ही देखने को मिलता है यहां फ्रीन बैकी को स्टेज पर बुलाया गया और इन्होंने अपने आपको फैंस के साथ इंट्रडूस करवाया वो भी अपने पिन पैक करेक्टर के नाम से है इसके बार टाइम था फ्रीन बैकी से कोशन करने का जो की काफ इंट्रेस्टिंग थे जहां इन दोनों से उनके स्रीज पिन पैक कैरेक्टर के बारे में पूछा गया था फर्ष्ट कोशन बैकी ने फ्रीन से पूछा की पिन पैक स्रीज में मेरा नाम क्या है और देखिए फ्रीन ने कैसे फ्लरट करते हुए क्या आंसर दिया प्रीन का अंसर था बैकी रेबिका पेट्रिशा आंस्ट्रोंग क्या प्रीन आप इस स्रीज में एक साथ काम कर रहे हैं और आपको नाम भी याद नहीं है I'm sure you are kidding Second question बैकी से पूछा गया क्या रोयल वर्ड सीखना उनके लिए थोड़ा difficult था और बैकी का अंसर था कि ये उनके लिए काफ़ी difficult था वे अक्सर गूगल से सर्च करके पढ़ती थी लेकिन वे धीरे-धीरे समझ जाती थी जिससे उन्हें थोड़ी बर्ट प्रोब्लम तो होती ही थी थर्ड कोस्टन फ्रीन बैकी दोनों से पूछा गया कि लेडी पिन और अनिलफिक के लव के बारे में फैंस को बताए फ्रिन ने लेडी पिन के लव के बारे में बताया कि लेडी पिन वह परशन है जो अगर वह किसी परशन को चाहती है उसे लव करती है वह चाहती है कि वह परशन उसे अटेंशन दे उसे ऐसा लगता है कि हाइँ अटेंशन और कैर की जरूरत है Especially long distance में वह परसन जो समुद्र के पार गया है वह उसे काफी मिस करती है वहीं बैकी का अंसर था कि एनिला फित किसी पर भी हिट करने के लिए रेडी रहती है वह जिद्धी और घमंडी है कभी-कभी सब की बात सुनती है और कभी-कभी किसी की भी नहीं सुनती अगर उसका टार्गेट लव है तो वह उसके लिए हमेशा रेडी रहती है क्या कैरेक्टर है दोनों का स्रीज में लेडी पिली एक सांथ परसन और वहीं अनिला फित उसके अपोजिट है और फॉर कोशन प्रीन बैक लेग बचा गया कि आप दोनों लव को कैसे देखते हैं प्रीन का अनसर था अगर आपकी फिलिंग सही है और अगर आप किसी के लिए फिल करते हैं तो आपको बोल देना चाहिए क्योंकि लव इज लव इसमें ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है कि आप क्या फिल करते हैं और वहीं दूसी तरफ बैकी का अनसर था यस जब आप किसी परसन के साथ कमफरटेबल फिल करते हैं तो बस मैं इतना ही आस्क करती हूँ ये तो सही है सब लोगों का लव को देखने का अपना पॉइंट अफ यू होता है आप लोगों का भी होगा है न और इसके बाद फिल बैकी से फिल पैक सिरीज के कुछ लाइन भी रीड करवाई गई ये वो लाइन थी जब एनिला फित और लेडी पिन इस्टड़ी रूम में रहते हैं सजा के लिए और एनिला फित लेडी पिन की पिच्चर बनाती है और लेडी पिन कहती है क्या मैं बदसूरत हूँ क्या ये तुम्हें क्यूट लगता है और बैकी ने देखी कैसे येस में नोड किया इसके बाद बैकी फ्रीन से एक कॉशन पूश रही है कि अगर तुम किसी को लाइक करते हो तो क्या कहोगे फ्रीन का आंसर I miss you और बैकी ने डिनाइड करते हुए कहा ये वर्ड नहीं कोई औ और वर्ड फ्रीन का आंसर ड्रिंक लोट्स ओफ वाटर ये कैसा अंसर वह फ्रीन एनिवे हमसे ज़्यादा ये दोनों इन वर्ड की फ्यूलिंग को समझते हैं यहां फ्रीन बैकी ने पिन पैक सिरीज को सपोर्ट करने के लिए भी डिक्वेस्ट की उन्होंने कहा वे अपन कि यह सिरीज हमें नेक्स्ट इर पक्का देखने को मिलेगी इसके बाद टाइम था फैंस से मीटिंग करने का जहां काफी फानी मोमेट देखने को मिले फर्स्ट फ्रीन फैंस से फोपकॉन खाने के लिए पूच रही है लगता है वो भूकी है ऐसा करते हुए फ्रीन काफी फैंस को थैंकिवी बोल रही है और दूसरी तरह बैस ने अपने खाने के लिए पैसे करने को कहा कैसे फैंस और फैंस तो फिरिंग के लिए जान भी दे सकते हैं तो फोपकॉन क्या चीज़न बाड़ फ्रीन ने कहा उनके पास पैसे नहीं है में बडेंसे खाने के लिए कुछ रही हैं कि वे क्या खाना चाहते हैं फैसे ने कहा पपाया सैलेट और बाकी फैंस ने कहा फ्लड़ फूड वर्डेश फλफी यह सुल यह फी डोप कर खाना खाना चाहते हैं और इस पर फ्रिंट का रेक्षम देखिए कर! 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 तो यह लाश्ट ताइम फैंसे वाई बाय कहने का इस टाइम इस टाइम इस टाइम इस टाइम इस टाइम इसाड़ मुमेंट तो दोस्तो एहले कि बस हमारी आज की वीडियो आई हो आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक हो चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए बी हैपी एंड कीपी स्माइलिंग